नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, विधायक बनना कौन नहीं चाहता है, चाहे वो राजनीतिक पार्टी से जुड़ा व्यक्ति हो, समाज सेवक हो या बिजनेसमैन हो या कोई भी हो। अगर थोड़ा बहुत भी अगर उसे राजनीति की समझ है तो वो भी चाहता है कि उसके नाम के पहले विधायक बने। रामटेक विधानसभा की आज हम फिर बात करेंगे। कुछ विशेष जानकारी और विशेष आकलन के साथ आप तक हम फिर पहुँचे हैं, हाजिर हुए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कांग्रेस की। कांग्रेस से राजेंद्र मुड़क का नाम चल रहा है, जो कि तीन बार विधायक रह चुके हैं, मंत्री रह चुके हैं और कांग्रेस ग्रामीण अध्यक्ष के रूप में भी काफ़ी पुराना अनुभव है उन्हें। इनका जनसंपर्क फिलहाल काफ़ी अच्छा है, लोगों से हमेशा जनसंपर्क बनाने की अच्छी कोशिश कर रहे हैं और इसी को देखते हुए ये भी देखने को मिलता है कि आए दिन वे लोगों की मदद करते रहते हैं। वहीं दूसरा नाम गज्जू यादव का चल रहा है, जो कि आपको बता दूं कि पूर्व पंचायत समिति रामटेक के उपसभापति रह चुके हैं और उपसभापति रहते हुए इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया था। 2019 में कांग्रेस के यहाँ से उम्मीदवार थे। 2019 चुनाव के बाद पार्टी में मतभेद भी हुए, जिसकी वजह से इन्हें पार्टी से निष्कासित भी कर दिया गया था और जैसे ही महाविकास आघाड़ी की सरकार गिरी, इनकी पार्टी में पुनः वापसी हुई। 2019 के हार के बाद भी गज्जू यादव लगातार लोगों से अपने क्षेत्र में संपर्क बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इनके अलावा पर्यटन मित्र चंद्रपाल चौक से एपीएमसी सभापति सचिन कृपान भी टिकट की मांग कर सकते हैं। वहीं ठाकरेगढ़ से प्रकाश जाधव का भी नाम सामने आ रहा है। केंद्रीय मंत्री सुबोध मोहिते को हराकर खासदार बने, यानी कि सांसद बने। चार बार शिवसेना के जिला प्रमुख रहे। वन विभाग जैसे महत्वपूर्ण महामंडल के अध्यक्ष रहे। खास बात तो यह है कि इनकी बोलने की शैली लोगों को काफ़ी प्रभावित करती है और रामटेक विधानसभा ही इनका गृह क्षेत्र है। पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ताओं में प्रकाश जाधव का नाम सामने आता है। वहीं दूसरी ओर ठाकरेगढ़ से विशाल बरबटे भी टिकट की मांग कर रहे हैं, ऐसी चर्चा है। विशाल बरबटे कुछ महीनों से रामटेक विधानसभा में सक्रिय दिख रहे हैं, टिकट की मांग कर रहे हैं। विशाल बरबटे एक बिजनेसमैन है और राजनीतिक शुरुआत महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना यानी कि मनसे से की थी उन्होंने और सन 2014 में शिवसेना में पक्ष प्रवेश हुआ। पक्ष प्रवेश के बाद उन्हें शहर संगठक की जिम्मेदारी मिली। उनका अभी तक का जो सफ़र है वो शहर में ज़्यादा बीता है। अब ग्रामीण से विधानसभा की तैयारी कर रहे हैं, ऐसी चर्चा है। अब देखना यह है कि प्रकाश जाधव या विशाल बरबटे या फिर कोई और। शिंदेगढ़ से बात करें तो फिलहाल आशीष जायसवाल जो यहाँ पे अभी विधायक है, आशीष जायसवाल पांच बार चुनाव लड़ चुके हैं यहाँ से, जिसमें से चार बार उन्हें भारी मतों से उन्होंने जीत दर्ज की। फिलहाल खनिकर्म जैसे महत्वपूर्ण महामंडल के अध्यक्ष है। राजनीतिक के जानकार माने जाते हैं। समय पे कौन सा डिसीजन लेंगे ये लोगों के समझ से परे होता है। शहर व ग्रामीण समीकरण के अच्छे जानकार माने जाते हैं। इसके अलावा शिंदेगढ़ से अभी फिलहाल कोई और नाम सामने नहीं है, लेकिन जैसे ही कुछ और जानकारी हम तक आएगी वो भी हम आप तक लेकर आते रहेंगे। वहीं दूसरी ओर बात करेंगे बीजेपी से। बीजेपी से डी मल्लिकार्जुन रेड्डी का नाम सामने है। डी मल्लिकार्जुन रेड्डी, आपको बता दूं कि 2014 के चुनाव में इन्होंने जीत दर्ज की थी, बीजेपी से यहाँ के विधायक रहे। 2019 में अपक्ष उम्मीदवार आशीष जायसवाल से इन्हें हार का सामना करना पड़ा, लेकिन बताया जाता है कि कुछ वोट बैंक अभी भी इनके सुरक्षित हैं, कुछ जगहों पे इनके वोट बैंक आज भी बने हुए हैं। ये भी लगातार लोगों से जनसंपर्क बनाने की कोशिश कर रहे हैं। विषम परिस्थितियों में भी अपनी पार्टी यानी कि भाजपा के साथ ईमानदार रहे हैं। वहीं बीजेपी से दूसरा नाम डॉक्टर राजेश ठाकरे का चल रहा है, जो कि मनसे से विधानसभा के प्रत्याशी रह चुके हैं, चुनाव लड़ चुके हैं। 2014 में इन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया। 2014 में बीजेपी ज्वाइन करने के बाद लोगों से संपर्क बना रहे हैं। फिलहाल पार्टी में जिला उपाध्यक्ष पद पे काम कर रहे हैं। इसके अलावा बीजेपी से रामभाऊ दिवटे भी टिकट की मांग कर सकते हैं। वहीं प्रहार की तरफ से देखें तो रमेश कारेमोरे का नाम सामने है, जो कि इससे पहले चुनाव लड़ चुके हैं 2019 में, प्रहार के प्रत्याशी रह चुके हैं, लेकिन सूत्र बताते हैं कि अभी ये बीआरएस के भी कांटेक्ट में है। इनका जनसंपर्क अच्छा है और आज भी बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, एक छोटा सा आकलन था कि कौन से पार्टी से कौन उम्मीदवार हो सकते हैं, कौन टिकट की मांग कर सकते हैं और कौन मांग कर रहे हैं। टिकट किसे मिलती है ये भी बताना मुश्किल होता है, लेकिन हम ऐसे ही आकलन और कुछ अहम जानकारी हम आप तक लेकर आते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।